इस लाल बटन को दबाईए और सब्सक्राइब कर दीजे Only4U चैनल को और दबा दीजे इस बैल को ताकि हर नियूस पहुंच सके सबसे पहले आप तर अगर आपका फोन कहीं पे भी पड़ा है तो आपको ड़ने की बिल्कुल जरूरत नहीं है आपके फोन के साथ कौन क्या कर रहा है वो इस ट्रिक से पता चल जाएगा साथी साथ आप इसकी सेलफी फोटो अपने गैलरी में देख सकते हैं और इस एप में भी आप देख सकते हैं तो चले बिना देर किये शुरू करते हैं टुटूरियल तो as usual दोस्तों आपको चले जाना है प्ले स्टोर में प्ले स्टोर मे और इसकी 4.0 रेटिंग से with 500,000 डाउनलोड के साथ में तो चलिए दोस्तों इसे मैंने ओर्रेडी इंस्टॉल कर लिया है तो अब मैं इसे उपन करूंगा आप भी जो है इसे अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लिजिए और उपन कीजिए उपन करने के बाद दोस्तों का इंटरल दिखाई देगा, आपको आपकी मोबाइल से स्वाइप करना है Next पर जाना है, नेकस्ट पर जाने के बाद में यहाँ पर आपको इसको पर्मिशन दे देनी है तो यहाँ पर मैं क्LICK करूंग ग्रांड पर्मिशन पर एन्ड यहाँ पर अलाउ कर देना है, अब च इसे जो है activate कर देता हूं, अब दोस्तों यह आपको यह कह रहा है कि आपको जो है इस application को अगर uninstall करना है, means remove करना है, तो आपको इस application के अंदर के menu में से ही करना होगा, नहीं तो यह अपने साथ जो भी data है, इसने जितनी भी selfie खीची है, वो सब delete कर देगा, तो चलिए आप next पर जाईए, यहाँ पर दोस्तों यह पूछ रहा है कि कितनी बार fail attempt होने के बार picture ले, मतलब एक बार अगर pattern उसने गलट डालाया, दो बार, तो चलिए हम इसे दो बार कर देते हैं, अगर दो बार pattern यह गलट डालेगा, और उसके बार अगर यह फिर भी try करेगा, तो यह उ क्लिक कर देना है, यहाँ पर setting पर जाना है, setting में जाने के बार में दोस्तों यहाँ पर यह कह रहा है कि आप कितने picture लेना चाहते हैं, suppose कीजे कि मैं यहाँ पर अगर एक बार कोई गलती से pattern डालता है, या कोई mobile टच करता है, तो तीन बार जो है उसके picture आ जाएं, ठीके तो म यहाँ पर okay करता हूँ, and दूसरा जो है detection behavior, यहाँ पर अगर कोई screen on करे तब आ जाए, तो आपको always पर click करना है, दोस्तों अगर आप always पर click करेंगे, तो फिर क्या होगा, कि जब भी आप खुद भी अगर यह खोलेंगे, तो यह आपकी भी selfie ले लेगा, तो इसमें जो दू पर आपको tick करना है, तीसरा जो है max attempt, जो कि मैंने already 2 set कर दिया है, अब यहाँ पर दोस्तों जो option है save to gallery, means यह जो photo है जिसकी selfie लेगा, उसको gallery में save कर देगा, तो मैं इस box पर भी click कर देता हूँ, तो चलिए दोस्तों बैक में जाता हूँ, अब देखते हैं कि यह application किस तरह स यह हुआ एक बार, दो बार, मैंने दो बार रखा है, तो मैं अब तीसरी बार भी डाल के देख लेता हूँ, अब इसके बाद मैं इसमें सही pattern enter करता हूँ, और देखता हूँ कि किस तरह से इसने काम किया है, तो यहाँ पर intruder selfie में click कर देता हूँ, और आप पाएंगे कि इस दिख रहे हैं, और यह जो तीन photo है दोस्तो आप gallery में भी देख सकते हैं, तो दोस्तो इस तरह से आप जो है अपने mobile को किसी से बचा सकते हैं, अगर आप देखना चाते हैं कि कौन आपके mobile के साथ छेड़खानी करता है, तो यह trick आपके लिए बहुत ही काम की है, तो दोस्त मिलते हैं नेक्स वीडियो में, बाइ बाइ